गर्दन में दर्द की समस्या का सामना हमें आई दिन करना पड़ता है। गर्दन में दर्द एक बड़ा कारण नसों में सूजन है। गर्दन में दर्द मांस्पेशियों में खिचाव होने या फिर नसों में सूजन के कारण भी होता है। मान स्पेशियों में दर्द होने पर आप बाम या सिकाई या फिर पेन किलर की मदद लेकर असानी से राहत पा सकते हैं लेकिन गर्दन की नसों में दर्द होने पर लोगों को काफी गंभीर दर्द होता है नसों में दर्ध होने पर गर्दन से लेकर सर तक तकलीफ होती है जसमें कई लोगों को पेन किलर्स भी काम नहीं आते वहीं अगर आप दर्ध से राहत पाने के लिए जादा पेन किलर्स लेते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए नुकसान डायक होता है अब अक्सर लोगों के मन में ये सवाल आता है कि आखिरकार गर्दन की नसों में दर्द होता क्यूं है इसके पीछे का कारण क्या है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गर्दन की नसों में दर्द क्यूं होता है गर्दन में नसों में दर्ध होने के कई कारण हो सकते हैं लंबे समय तक एक ही मुद्रा में बैठे रहने से भी नसों में दर्ध की समस्या होती है इसके अलावा गर्दन के आसपास की मांस पेशिया और हड्डिया भी नसों पर दबाव डालती है जिसकी वज़ा से दर्द हो सकता है गर्दन की नस में दर्द का एक बड़ा कारण है नसों में ब्लॉकेज यानि कि blood circulation ठीक से नहीं पाना यूँकि जब आपकी नसों में blood flow ठीक से नहीं होता और नसों में ब्लॉकेज होता है तो इससे ब्लड एक ही जगा रुख जाता है यानि कि जमने लग जाता है जसे नसों में सूजन की समस्या होती है इसके कारण भी नसों में गंभीर दर्ध होता है जो कंधों से लेकर गर्दन और सिर्टक को प्रभावित करता है अगर घरेलू उपचार की बात करें तो गर्दन को स्ट्रेच करें हल्दी का सेवन करें ऐसे फूड सकायं जिनसे ब्लड फ्लो बढ़ें नसों और नसों के आसपास मासपेश्यों की सिकाई करें और मालिश करना भी बेहद लाबकारी होता है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल से जुड़े रहें और बोल्ड सकाय को सब्सक्राइब करना ना भूलें